दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सीखने वाले हैं कि हम किस प्रकार से एक photocell sensor का उपयोग करेंगे, यानी कि हम किस प्रकार से डे एंड नाइट sensor के द्वारा किसी भी लैंप को चालू और बंद करेंगे। ये जो हमारे पास में sensor है, इस sensor का उपयोग घर के बाहर जो लाइटें होती हैं और जो street light होती है उनको चालू और बंद करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि आपको मालूम है कि जो घर के बाहर में लाइट होती है उसको हमें केवल नाइट में चालू करना पड़ता है और सुबह सुबह उसको बंद करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो हमारे पास में sensor है, यदि हम इस sensor को उस लाइट के साथ में कनेक्ट कर देते हैं तो जो हमारा लाइट होगा या फिर जो street light होगा वो ऑटोमेटिकली रात होते ही चालू हो जाएगा और सुबह होते ही बंद हो जाएगा। यहाँ पे हमें किसी प्रकार का स्विच को प्रेस करके चालू बंद नहीं करना पड़ेगा, पूरा का पूरा काम हमारा sensor कर देगा। अब चलिए दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा sensor था इसका अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जब हम इसको ओपन करते हैं तो इसके अंदर में हमें दो चीज़ें मिल जाएगा। पहला तो हमें एक sensor मिलेगा, ये हमारा फोटो इलेक्ट्रिक sensor है। इस sensor को हम डे एंड नाइट sensor भी कहते हैं। अब ये जो हमारा बॉक्स है, इस बॉक्स के अंदर में आपको एक यूजर मैनुअल भी मिल जाएगा, जिसमें आपको इस sensor का बेसिक चीज़ें बताया गया है, यानी कि आपको किस प्रकार से इसका कनेक्शन करना है और किस प्रकार से ये sensor वर्क करता है उसका डिटेल इसमें बताया गया है। तो हम इसको यहाँ पे साइड में रख देते हैं, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से यही सब चीज़ें बताने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा sensor है, इस sensor का कनेक्शन करने से पहले हम इसका स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं, क्योंकि वायरिंग करने से पहले हमें उस इक्विपमेंट का नॉलेज होना चाहिए जिसका हम उपयोग करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो हमारे पास में sensor है, इसका स्पेसिफिकेशन यहाँ पे लिखा गया है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो हमारे पास में sensor है, इसका जो पावर सोर्स है, यानी कि इस sensor को ऑपरेट करने के लिए 220 से लेके 240 वोल्ट एसी पावर सप्लाई देना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद इस sensor को यदि हमें डायरेक्टली लोड के साथ कनेक्ट करना हो तो यहाँ पे हम मैक्सिमम 10 एम्पियर का लोड कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये जो हमारे पास sensor है, इसका जो वर्किंग टेम्परेचर है वो माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से लेके फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक है। उसके बाद ये 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे वर्क करता है। अब यहाँ पे जो हमारे पास sensor है, इसका उपयोग हम किसी भी लाइट को चालू और बंद करने के लिए कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमारा sensor है, कब लाइट को ऑन करेगा और कब लाइट को ऑफ करेगा, उसके लिए यहाँ पे एम्बियंट लाइट का डिटेल बताया गया है, यानी कि कितना उजाला होने पे हमारा जो sensor है लाइट को ऑन करेगा, उसका डिटेल यहाँ पे लिखा गया है। जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है टेन लक्स ऑन। यहाँ पे जो टेन लक्स लिखा हुआ है इसका मतलब ये है कि ये जो हमारे पास में sensor है, इस sensor को हम जहाँ पे भी कनेक्ट करेंगे वहाँ पे यदि रोशनी टेन लक्स से कम है उस कंडीशन में क्या करेगा, हमारा जो sensor है वो हमारे लैंप को चालू कर देगा। ठीक है, उसके बाद जैसे ही रोशनी बढ़ जाता है यानी कि चालीस लक्स से ज़्यादा हो जाता है ब्राइटनेस, तो उस कंडीशन में ये जो हमारा sensor है ये क्या करेगा, जो भी हमारा लैंप होंगे उसको ऑफ कर देगा। ठीक है, इतना ही हमें बेसिक चीज़ें मालूम होना चाहिए इस sensor के बारे में। चलिए अब क्या करते हैं, हमारा जो sensor है इसका कनेक्शन करना सीख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो ये जो हमारा sensor है इस sensor में तीन वायर दिया गया है। ये जो हमारा रेड वायर है ये हमारा फेस वायर है और ये ब्लैक वायर हमारा न्यूट्रल के लिए है। उसके बाद जो हमारा आउटपुट कमांड होगा वो इस येलो वायर से हमें मिलेगा। दोस्तों ये जो हमारा sensor है इस sensor के अंदर में एक ldr लगा होता है। ldr का काम ये होता है कि जैसे ही उस पर उजाला पड़ता है तो वो आउटपुट कमांड जनरेट करना बंद कर देता है, और यदि उस पर उजाला नहीं पड़ेगा यानी कि रोशनी नहीं पड़ेगा तो उस कंडीशन में ये जो हमारा येलो वायर है इसमें फेज सप्लाई आउटपुट में देने लगेगा और इस फेज सप्लाई को हम कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों देखिएगा यहाँ पे जो हमारे पास में sensor है इसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल पावर सप्लाई देने के लिए हम इस थ्री पिन प्लग टॉप का इस्तेमाल करेंगे। इस थ्री पिन प्लग टॉप के साथ में हमने दो वायर ऑलरेडी कनेक्ट करके रखे हैं। ये जो हमारा रेड वायर है इस रेड वायर का इस्तेमाल हम फेस के लिए करेंगे और ये जो हमारा ब्लैक वायर है इस ब्लैक वायर का इस्तेमाल हम न्यूट्रल के लिए करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो हमारा फेस वाली वायर है इसको इस रेड वाले वायर के साथ में कनेक्ट कर देंगे, यानी कि फोटो sensor को हम फेस सप्लाई यहाँ पे दे देते हैं। ठीक है, उसके बाद ये जो हमारा न्यूट्रल वायर है इस न्यूट्रल वायर को ले जाके इस ब्लैक वायर के साथ में कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा sensor है इसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल पावर सप्लाई मिल जाएगा। अब इसके बाद में ये जो हमारा येलो वायर है इस येलो वायर में हमें आउटपुट कमांड मिलता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक लैंप को कनेक्ट करेंगे इसके साथ में। ठीक है, तो यहाँ पे जो मेरा लैंप है इसका जो फेज सप्लाई होगा उसको इस येलो वायर के साथ में मैं कनेक्ट कर दूंगा। कुछ इस प्रकार से मैं कनेक्ट कर देता हूँ। ठीक है, उसके बाद ये जो हमारा लैंप है इसका जो न्यूट्रल वायर होगा इसको ले जाके मैं डायरेक्टली न्यूट्रल वाले पावर सप्लाई के साथ में कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं इसको भी कनेक्ट कर देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कनेक्शन कर दिया। अब चलिए दोस्तों यहाँ पे जो हमारा sensor है इसको पावर सप्लाई दे देते हैं। तो यहाँ पे मैं पावर सप्लाई के साथ में सॉकेट को कनेक्ट कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा sensor था इसको हमने पावर सोर्स के साथ में कनेक्शन कर दिए हैं। ठीक है, अभी आप देख सकते हो हमारा इंडिकेशन लैंप ग्लो नहीं कर रहा क्योंकि ये जो हमारा sensor है इसको रोशनी मिल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस sensor को रोशनी से दूर कर देते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको हाइड कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैंने इसको हाइड कर दिया। अभी आप देख सकते हो हमारा जो इंडिकेशन लैंप है ये ग्लो करने लगा है। यहाँ पे हमारा इंडिकेशन लैंप ग्लो कर रहा है। अब मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पे इसको रिमूव करने के बाद कुछ सेकंड के बाद में हमारा जो इंडिकेशन लैंप होगा वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा डिले टाइमिंग है, यहाँ पे मुश्किल से 10 सेकंड का डिले है जिसमें ये ऑफ और ऑन होता है। ठीक है, एक बार और करके चेक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने sensor को हाइड कर दिया जिससे sensor को उजाला ना मिले। ठीक है, हमारा जो sensor है वो आउटपुट कमांड जनरेट करने लगा है, हमारा इंडिकेशन लैंप ग्लो हो रहा है, आप देख सकते हो। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इस sensor को दोबारा रोशनी में रख देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो हमारा sensor था वो इस लैंप को ऑफ कर दिया है। ठीक है, यहाँ पर हम किसी प्रकार का स्विच को प्रेस करके ऑन और ऑफ नहीं कर रहे, पूरा का पूरा ऑटोमेटिकली हो रहा है। हमारा जो sensor है वो इस लैंप को चालू और बंद कर रहा है। अब यदि यहाँ पे आपके पास में और लाइटें हैं जैसे कि और इंडिकेशन लैंप है, तो भी आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे इसके पैरेलल में कनेक्ट करके इनको भी चालू और बंद कर सकते हो। चलिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, दो और इंडिकेशन लैंप को कनेक्ट कर देता हूँ और इनको भी एक बार चालू और बंद करके आपको दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमने तीन इंडिकेशन लैंप को इस sensor के साथ में कनेक्ट कर दिए हैं। कनेक्शन सेम किया गया है। हमने क्या किया है, इन लाइटों का जो फेस सप्लाई वाली वायर है उसको ले जाके इस येलो वायर के साथ में कनेक्ट कर दिए हैं। उसके बाद जो इन लाइटों का न्यूट्रल वाली वायर है उसको ले जाके इस ब्लैक वाले वायर के साथ में कनेक्ट कर दिया है, यानी कि न्यूट्रल पावर सप्लाई को डायरेक्टली दे दिए हैं और जो फेस सप्लाई वाली वायर है उसको हमने इस येलो वायर के साथ में कनेक्ट कर दिए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हम इसको एक बार और ऑपरेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने इसको हाइड कर दिया, आप देख सकते हो हमारा तीनों इंडिकेशन लैंप ग्लो कर रहे हैं। ठीक है, अब हम इसको यहाँ से रिमूव कर देते हैं। अब कुछ समय बाद यानी कि कुछ सेकंड के बाद में हमारा जो इंडिकेशन लैंप है यानी कि लाइट है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे चालू और बंद करने का काम हमारा sensor कर रहा है। दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉलेशन करने से पहले आपको एक चीज ध्यान में रखना होगा। जब भी आप इस फोटो sensor को किसी लाइट के लिए इस्तेमाल करते हो तो जो आपका लाइट होगा वो बल्ब के नीचे में नहीं होना चाहिए। कैसे नहीं होना चाहिए समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे हमारा एक street light है, इसमें बताया गया है यहाँ पे हमारा जो photocell है इसको हम लाइट के नीचे में नहीं लगा सकते हैं। यदि आप लाइट के नीचे में लगा दोगे तो इसको हमेशा उजाला मिलते रहेगा और जो हमारा photocell है ये वर्क नहीं करेगा। आपको क्या करना होगा, जो भी आपका लाइट है उसके ऊपर में लगा दीजिए जिससे कि इस photocell को इस लाइट का उजाला ना मिले। ठीक है, यदि यहाँ पे उजाला ऊपर में जा रहा है तो आप यहाँ पे हाइड कर दीजिएगा, किसी चीज़ से हाइड कर दीजिएगा जिससे कि इसका रोशनी इस photocell को ना मिल सके। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों कभी-कभी हमें इसको बाईपास भी करना पड़ता है, यानी कि अंधेरा होने से पहले ही हमें यदि इस लाइट को चालू करना हो तो हमें यहाँ पे एक बाईपास वाली सिस्टम बनाना पड़ेगा, यानी कि एक बाईपास स्विच लगाना पड़ेगा। किस प्रकार से लगाएंगे समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे बाईपास स्विच के लिए मैं एक सिंपल स्विच का इस्तेमाल करूंगा। इस वाले स्विच का उपयोग करके मैं यहाँ पे बाईपास सर्किट बनाऊंगा। आपका यदि लोड ज़्यादा है, यानी कि आप ज़्यादा एम्पियर करंट फ्लो करवा रहे हो, तो उस कंडीशन में आप यहाँ पे एमसीबी इस्तेमाल कर लीजिएगा। और यदि आप यहाँ पे एक दो लाइट को चालू करने के लिए इस sensor का उपयोग कर रहे हो तो आप इस टाइप का स्विच का भी इस्तेमाल करके इसका बाईपास सर्किट बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सिंपली क्या करना है, इस स्विच में दो वायर कनेक्ट करना होगा सबसे पहले। तो यहाँ पे हम दो वायर को कनेक्ट कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो हमारे पास में स्विच था, इस स्विच के साथ में मैंने दो वायर को कनेक्ट कर दिया हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे जो एक वायर है इसको मैं क्या करूँगा, जो हमारा फेस वाली वायर है उसके साथ में कनेक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने फेस वाले वायर के साथ में एक वायर को कनेक्ट कर दिया। उसके बाद ये जो हमारा दूसरा वायर है इसको ले जाके ये जो येलो वायर है इसके साथ में कनेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको भी कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर हमने बाईपास स्विच किस प्रकार से कनेक्ट किए हैं समझ लीजिए। देखिए हमने क्या किए, यहाँ पे एक वायर के जरिए इस स्विच को इनपुट पावर सप्लाई दे दिए। अब इस स्विच के आउटपुट टर्मिनल से एक और वायर को कनेक्ट करके जो हमारा आउटपुट वाली वायर था उसके साथ में कनेक्ट कर दिया, यानी कि इस स्विच को चालू करते ही डायरेक्ट पावर सप्लाई हमारे इस लैंप को मिल जाएगा। चलिए एक बार इसको हम चालू और बंद करके टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पावर सप्लाई को ऑन कर दिया हूँ। अभी हमारा स्विच ऑफ कंडीशन में है। सबसे पहले यहाँ पे मैं sensor के द्वारा इस लाइट को चालू और बंद करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने sensor को हाइड कर दिया। आप देख सकते हो हमारा जो लैंप था वो ऑन हो गया है, ठीक है। अब कुछ समय बाद ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। अब यदि आपको यहाँ पे मैनुअली इसको ऑन करना है तो आप सिंपली इस स्विच को प्रेस करके लाइट को ऑन कर सकते हो। उसके बाद इसको प्रेस करके दोबारा आप इसको ऑफ कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे जो पूरा कॉन्सेप्ट था वो आपका क्लियर हो गया होगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।